हेलो एवरीवन, आज हम UPSSSC PET exam के लिए इतिहास का एक प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। इसमें बहुत ही अच्छे प्रश्न रखे गए हैं। एक तरफ से हम इन प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, इनमें से कौन सा सुल्तान चौगान खेलते मारा गया था? यानी किस सुल्तान का निधन चौगान खेलते समय हो गया था? ऑप्शन है इल्तुतमिश, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, फिरोज शाह तुगलक। तो इनमें से आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में गुलाम वंश की स्थापना की थी और उसने कुतुब मीनार, जो कुतुब मीनार है उसको बनाने की शुरुआत की थी। अढ़ाई दिन का उसने झोपड़ा बनाया था और इसे लाख बख्श की उपाधि दी गई थी क्योंकि लाखों का then, दान देने वाला था। ओके, अगला प्रश्न, प्रसिद्ध इलाहाबाद प्रशस्ति यानी प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन है? प्रयाग प्रशस्ति एक शिला है जिसपे लिखा गया है, इसके लेखक हैं हरिषेण। हरिषेण समुद्रगुप्त के राजकवि थे। इन्होंने गद्य और पद्य दोनों में लिखा है, उसको चंपू शैली कहते हैं। गद्य पद्य में कोई चीज़ लिखी होती दोनों में उसे चंपू शैली कहते हैं। ठीक है, हरिषेण ने लिखा था प्रयाग प्रशस्ति। प्रश्न संख्या तीन है, वह कौन सा आंदोलन था जिसने, जिसमें होगा यहाँ पे कृषक और छात्रों ने एक साथ भाग लिया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या सभी? तो इसका आंसर है सभी। इन सभी आंदोलनों में कृषक और छात्रों ने एक साथ भाग लिया था। ओके, अगला प्रश्न है, सोलह महाजनपदों की जानकारी किस बौद्ध ग्रंथ से मिलती है? सोलह महाजनपदों की जानकारी किस बौद्ध ग्रंथ से मिलती है? तो इसमें आंसर है अंगुत्तर निकाय। ठीक है, अंगुत्तर निकाय। इसमें सोलह महाजनपदों का जिक्र था, जिनमें आपका काशी है, सूरसेन है, ठीक है, साकेत है, तो ऐसे सोलह थे। अगला प्रश्न, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस शहर में है? रानी लक्ष्मीबाई झांसी की रानी थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उन्होंने भाग लिया और आखिर अंग्रेज़ों से लड़ते हुए शहीद हो गई थी और उनकी जो समाधि बनी हुई है वो ग्वालियर में बनी हुई है। ठीक है, ग्वालियर में, इसको आप याद रखें। अंग्रेज़ों की जो हड़प नीति थी, लॉर्ड डलहौजी लाया था राज्य हड़प नीति, उसके तहत झांसी को अठारह सौ तिरपन में उसने हड़प लिया था। ठीक है, अगला प्रश्न, किसने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद कराया है, करवाया है? ठीक है, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद, तो इनमें से आंसर क्या होगा? इनमें से आंसर होगा दारा शिकोह। ठीक है, दारा शिकोह। दारा शिकोह शाहजहां का सबसे बड़ा पुत्र था। यह मुगल घराने का सबसे योग्य व्यक्ति माना जाता है। इसने कई ग्रंथ, भारतीय ग्रंथों का अनुवाद कराया, उनको पढ़ा। तो जो उपनिषदों का जो उसने अनुवाद कराया था उसको नाम दिया था सिर ए अकबर, ठीक है, सिर ए अकबर उसको नाम दिया था उसने। अगला प्रश्न, अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा? अशोक के आपको शिलालेख बहुत जगह देखने को मिलेंगे, उन शिलालेखों को सबसे पहले पढ़ा था किसने? सर जेम्स प्रिंसेप ने। ओके, सर जेम्स प्रिंसेप ने। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? ठीक है, जो ऑप्शन दिए गए हैं सबके बारे में आप समझ लीजिएगा। ये है मांडा, मांडा सबसे उत्तरी बिंदु है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी बिंदु है जम्मू कश्मीर में। आलमगीरपुर सबसे पूर्वी बिंदु है, मेरठ में है। दैमाबाद सबसे दक्षिणी है, यही आंसर है, ठीक है, सबसे दक्षिणी है। और सुतकांगेडोर सबसे पश्चिमी है, यह अफगानिस्तान के आसपास है, पाकिस्तान के बॉर्डर पर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? दैमाबाद, महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न, मध्यकाल में आया यात्री इब्न बतूता किस देश का निवासी था? ये एक बढ़िया प्रश्न है। इब्न बतूता 1333 ईस्वी में आया था इंडिया, और उस समय यहाँ का राजा था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में 1333 में ये आया था। और ये आया कहाँ से था? ये देखिए किस तरीके से इंडिया पहुँचा था। यहाँ पे एक देश है मोरक्को, मोरक्को से इंडिया आया था, ठीक है। इब्न बतूता मोरक्को से 1333 में इंडिया आया था। इसकी एक किताब है, उसका नाम है किताबुल रेहला, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए आप सब। ओके, अगला प्रश्न, जैन साहित्य को कहा जाता है, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो जैन साहित्य को कहा जाता है आगम, ठीक है, आगम। अगला प्रश्न देखिए, बाबर की आत्मकथा तुजुक बाबरी किस भाषा में लिखी है? बाबर ने जो अपनी आत्मकथा लिखी है वो किस भाषा में लिखी गई थी? तो इनमें से क्या ऑप्शन होगा? आंसर होगा आपका तुर्की भाषा में। उसकी राजकीय भाषा तो फारसी थी, लेकिन उसने अपनी तुजुक बाबरी तुर्की भाषा में लिखी है। ओके, अगला प्रश्न आप देखें, प्रश्न संख्या बारह है, नाना साहब के कमांडर इन चीफ कौन थे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नाना साहब ने कानपुर में विद्रोहियों का नेतृत्व किया था। उनके जो कमांडर थे वो थे तात्या टोपे, ठीक है, तात्या टोपे जी इनके जी इनके कमांडर थे। बिरजिस कादरी जो थे वो बेगम हजरत महल के पुत्र थे। कुंवर सिंह ने आरा से विद्रोहियों का साथ दिया था, आरा से विद्रोह किया था सत्तावन की क्रांति में। ओके, अगला प्रश्न, सैडलर आयोग किससे संबंधित है? 1917 में बना था सैडलर आयोग, ठीक है, और इसका संबंध शिक्षा से था। सैडलर कमीशन 1917 में बना, इसका संबंध शिक्षा से था। अगला प्रश्न, धौलावीरा किस राज्य में है? धौलावीरा एक सिंधु घाटी सभ्यता का एक शहर है जो आपका गुजरात में है और यहाँ पर जल प्रबंधन का पूरा सिस्टम देखने को मिला है। ओके, अगला प्रश्न, पित्रादूरा कला का सबसे पहले प्रयोग किस इमारत में किया गया? ये मुगल काल में विकसित हुई एक कला है। इसमें क्या किया जाता था, पत्थरों में छोटा-छोटा मतलब दरार करके उनको काट करके उनमें हीरे जवाहरात मोती जड़े जाते थे, ठीक है, मार्बल बढ़िया से टाइल बनाए जाते थे। तो इस कला का सबसे पहले प्रयोग हुआ है एतमादुद्दौला के मकबरे में, ठीक है। एतमादुद्दौला कौन था? नूर जहाँ का पिता था, जो जहाँ के जहांगीर की पत्नी थी, प्रेमिका थी मेहरुन्निसा नूर जहाँ, उसके पिता थे एतमादुद्दौला, ठीक है। तो उसके मकबरे में सबसे पहले जहांगीर ने पित्रादुरा कला का प्रयोग करवाया था। Okay, thank you.